हेलो फ्रेंड्स, आज आप मेरे साथ बहुत ही खूबसूरत Blouse Design देखने वाले हैं। ये वीडियो पसंद आए तो ये डिज़ाइन आप अपने ब्लाउज़ में भी ट्राई कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम नाप देख लेते हैं। चौदह इंच लिया है मैंने, इससे बनेगा तेरह इंच का ब्लाउज। चेस्ट है मेरे पास नौ इंच यानी थर्टी सिक्स। शोल्डर लिया है मैंने साढ़े सात इंच बॉट नेक के अकॉर्डिंग, और आर्म होल लिया है सात इंच। तो बॉट नेक की चौड़ाई मैंने रखी है चार इंच और लंबाई में मैंने इसे लिया है ढाई इंच। तो ये राउंड शेप दे देंगे हम। अब जहाँ से हमारा नेक लिया है हमने, वहाँ से थोड़ी सी दूरी पर और यहाँ फिटिंग के साइड में तीन इंच लेकर हमें इसे गोलाई देना है। नीचे की साइड से मैंने इसे रखा है ढाई इंच और यहाँ पर जो गोलाई दी थी यहाँ पर चौड़ाई मैं रख रही हूँ साढ़े चार इंच। आप कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने नाप के अकॉर्डिंग। तो ये राउंड शेप मैंने दे दिया है। ये जो हमने निशान किया था उसकी हमें कटिंग नहीं करनी है, तो ये ऊपर से नेक कटिंग हो जाएगा और ये इस तरह से हमारा नेक जो है वो हमें कट करना है। शोल्डर डाउन कर लिया मैंने हाफ इंच। अब इसे हम ब्लाउज़ के फैब्रिक पर रखकर कट कर लेंगे। तो हम इसे अटैच करेंगे सबसे फर्स्ट। तो देखिए नीचे की साइड से मैं इसे फोल्ड कर रही हूँ, तो उस हिसाब से मैं सिलाई चला रही हूँ अस्तर पर जॉइंट करने के बाद में, और इसे हम पलट लेंगे ताकि हमें कोई भी पट्टी लगानी नहीं पड़े। और चारों तरफ से हमें इसको अटैच कर लेना है सलवटें निकालते हुए। उसके बाद हम पाइपिंग लगाना शुरू करेंगे। तो बीच वाला जो नेक है वहाँ पर हमें लगानी है पाइपिंग। तो जहाँ पर कॉर्नर है वहाँ पर कट ज़रूर लगाने हैं और उसके बाद हमें अपनी पाइपिंग को पलटना है। तो ये हमारा नेक हो गया रेडी। अब देखिए मैंने कुछ पट्टियाँ ली है, उरेब है ये और लगभग डेढ़ इंच के करीब है। इसे हमें पलट कर हाफ इंच की पट्टियाँ बनानी है। तो एक साइड में हमें मुंह बंद कर लेना है ताकि इसको फोल्ड किया जा सके।
ये देखिए एक साइड से मैंने मुंह बंद कर रखा है, तो यहाँ से हम इसे पेचकस या किसी भी तार की मदद से सीधा कर लेंगे और उसके बाद हमें इसको प्रेस करना है। तो ये देखिए मैंने पट्टियों को प्रेस कर लिया है। साथ में मैंने कुछ चौकोर पीस कट किए हैं, ये लगभग सवा दो इंच है। तो इसके हम बनाएंगे इस तरह से कंगूरे। अब देखिए कंगूरे भी हमारे रेडी हैं और ये पट्टियाँ भी हमारी रेडी है हाफ इंच में। तो सबसे पहले ये हाफ इंच की पट्टियाँ नीचे जो गोलाई दी है हमने यहाँ पर लगाएंगे और एक कपड़े से बनाई है हमने ये पट्टियाँ, तो जैसा चाहे आप इसे शेप दे सकते हैं। तो यहाँ पर हमें दो पट्टियाँ लगानी है। अब साइड में देखिए हाफ इंच पर हमें निशान लगाना है और कट करते वक्त जो हमने निशान लगाया था गोलाई का, बस वही निशान है। और यहाँ पर हमें अपने कंगूरे जो है वो लगाने हैं। अब जो हमने पट्टियाँ तैयार की थी वो पट्टियाँ जो है वो लगाएंगे हम। तो ये फर्स्ट पट्टी यहाँ पर आ जाएगी और जो सेकंड पट्टी है हमें इस तरह से लगानी है कि ये जो कंगूरे के कॉर्नर हैं वो दब जाए। बस सेम दूसरी तरीके से दूसरा जो हिस्सा है वहाँ पर भी हमें इसी तरह से कंगूरे लगाने हैं और बीच से इसे अटैच करके ऊपर वाले गले में पाइपिंग लगानी है। तो हमारे नेक पर जो है वो पाइपिंग लग जाएगी और ये हो जाएगी हमारी पीछे वाली डाट।
तो फ्रेंड्स, आपको मेरी वीडियो कैसी लगी? अच्छी लगी हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thanks for watching.